नमस्कार, पाठ का नाम है ऐही ठैंया झुलनी हैरानी हो रामा। शिव प्रसाद मिश्र रुद्र जी की रचना है ये। कक्षा दस की Kritika पाठ्य पुस्तक से ली गई है। यह एक बहुत ही संवेदनशील कहानी है एक महाराष्ट्रियन गायिका दुलारी के बारे में, जो कि बहुत ही एक बलिष्ठ और बहुत ही जो अनुशासित महिला थी। उसका गायन में बहुत ज़्यादा नाम था। और सबसे पहला सीन दिखाया जाता है जहाँ पर वह बहुत ज़्यादा कसरत कर रही है। कसरत करने के बाद वह चने और प्याज का अपना जो नाश्ता रोज का वो किया करती थी, वह करना शुरू कर देती है। तभी अचानक से जो है बाहर से कुंडी खटखटाने की आवाज़ आती है और फिर वह दरवाजे की खिड़की खोलती है और बगल में बंडल दबाए बाहर देखती है कि टुन्नू खड़ा हुआ था, जो कि इस कहानी का नायक है। और टुन्नू एक शर्मीला युवक होता है, उसके पतले होठ होते हैं जिन पर झेप भरी फीकी मुस्कुराहट होती है। कहने का मतलब एक बहुत शर्मीला युवक था। और आखिर में वह टुन्नू से खुद ही आँखें मिलाती हुई बोलती है कि तुम यहाँ क्यों आए हो? मैंने तुम्हें यहाँ आने के लिए मना किया था। टुन्नू अचानक से उदास हो जाता है और बोलता है कि साल भर का त्योहार था इसलिए। और कहते हुए वह बगल से बंडल निकाल कर, कहने का मतलब वह उसके लिए एक उपहार लेकर आया था। दुलारी उस बंडल को लेकर देखने लगी। उस बंडल के अंदर खद्दर की एक साड़ी थी और टुन्नू कहता है कि ये खास गांधी आश्रम की बनी हुई है। तो दुलारी जो है वह थोड़े कड़क स्वर में पूछती है कि तुम यहाँ मेरे लिए ये क्यों लेकर आए हो? टुन्नू कहता है कि मैंने बताया ना कि होली का त्योहार है। तो वह चिल्लाती है कि लेकिन तुम यहाँ पर क्यों आए हो? तुम कहीं और जाकर क्यों नहीं जलते? मेरे पास ही क्यों चले आए हो? कहने का मतलब होलिका जो जलाई जाती है। और तुम मेरे कौन लगते हो? तो खैरियत चाहते हो तो अपना ये उपहार लेकर, जिसे वह कफन पुकारती है, यहाँ से चले जाओ। और टुन्नू के पैरों के पास उसने वह धोती फेंक दी। टुन्नू आँखों से टुन्नू की आँखों में आँसू भर आए और फिर उसने कहा, मैं तुमसे कुछ मांगने नहीं आए हूँ और यह मेरी भेंट थी केवल तुम्हारे लिए। तो वह बोलती है कि, वह कहता है कि मैं तुम्हारे लिए इतने प्रेम से भेंट लेकर आया। तो वह बोलती है कि अब तुम यहाँ मत आना। और टुन्नू जवाब नहीं देता और उसके आँसू गिरने लगते हैं और दुलारी बोलती ही चली गई। और आगे टुन्नू जो है वह दुखी मन से कहता है कि उसके मन पर उसका बस नहीं चलता और उससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि सामने वाले का रूप कैसा है या उसकी उम्र क्या है या वह किस पृष्ठभूमि से है। तो यहाँ पर बताया गया है कि दुलारी उससे बहुत ही कठोरतापूर्ण व्यवहार करती है और टुन्नू बड़े ही दुखी मन से चला जाता है। और जब टुन्नू चला जाता है तो वही दुलारी ज़मीन पर पड़ी हुई धोती उठाती है जिस पर टुन्नू के आंसुओं के धब्बे पड़ गए थे। वह उसे वह देखती है जब टुन्नू चला गया तो वह बार बार उठाकर उन धब्बों को जो है चूमने लगी और उस धोती को उठाकर उसने अपने गले से लगा लिया। और यहाँ बताया, आगे बताया जाता है कि छह महीने से दुलारी और टुन्नू एक दूसरे को जानते थे। जब पिछली भादों में तीज के अवसर पर वह दुलारी खोजवा बाज़ार में गाने गई थी। तो कहने का मतलब यहाँ बताया गया है कि दुलारी की गायकी के बारे में यहाँ थोड़ा सा बताया गया कि वह एक ख्यातनाम गायिका थी और उसे जैसे वहाँ पर सवाल जवाब करने की शैली में जो गायन होता है, उसके अंदर उसे बहुत ज़्यादा निपुणता प्राप्त थी। तभी सोलह सत्रह साल का एक लड़का जो है उसी मेले के अंदर, उसी समारोह के अंदर सबसे आगे खड़, खड़ी दुलारी की ओर हाथ उठाकर उसने ललकारा और इस तरह से जो है इन दोनों का परिचय शुरू हुआ। तो शहनाई वाले जो थे उन्होंने यहाँ पर थोड़े बोल बताए गए हैं जो टुन्नू के गीत के थे और इन लोगों की जो सवाल जवाब के स्वर में जो है इनके गायन चला करते थे, उसके बारे में बताया गया है। और बताया बताया जाता है कि जहाँ पर टुन्नू जो है उसे बार बार ललकार रहा था, वहीं दुलारी अपने स्वभाव के प्रतिकूल खड़ी खड़ी मुस्कुरा रही थी। और टुन्नू जो है वह दुलारी से होड़ कर रहा था और दुलारी खड़ी खड़ी सुन रही थी। यहाँ पर टुन्नू जो है उसके बारे में बताया गया है कि यह तीसरा या चौथा अवसर था जब वह खुलकर इस तरह के समारोह में उसने भाग लिया था। उसके पिता थे जो थे वे यहाँ पर बताया गया है कि वह ब्राह्मण थे और दस पाँच घर की यजमानी थी उनकी और सत्यनारायण की कथा से लेकर श्राद्ध और अन्य अनुष्ठान करा दिया करते थे और अपनी गृहस्थी चला रहे थे। लेकिन उन्हें उनके पुत्र को जो है शायरी वगैरह का चस्का लग गया था और यह जो है शायरी और गायन में बहुत ही ज़्यादा वाहवाही कमाने लग गया था। तो यहाँ पर इसी समारोह की चर्चा करते हुए बताया गया है कि किस तरह से टुन्नू और दुलारी का प्रथम परिचय हुआ था। जब टुन्नू चला गया तो फिर दुलारी जो है उसे ख्याल आया कि टुन्नू की वेशभूषा आज कुछ अलग थी। आ, मतलब उसने मारली बारीक जो है मलमल के कपड़ा आबरमान जिसे कहते हैं उसकी जगह खद्दर का कुर्ता और गांधी टोपी पहनी हुई थी और दुलारी ने टुन्नू से उसका कारण भी जानना चाहा था, परंतु इतना अवसर ही नहीं मिला, उन दोनों की तनातनी हो गई और वह चला गया। आज अब उसका जो है चित्त जो है चंचल हो उठा था और उसने उसे पता था कि टुन्नू का हृदय उसके प्रति प्रेम से भरा हुआ है। उसे पहली ही मुलाकात में ये बात पता लगी थी, लेकिन उसे लगा था कि ये केवल एक सोलह सत्रह वर्ष के लड़के के मन में उठी हुई लहर भर है।
हालाँकि उसे पता था कि टुन्नू से प्रेम करता है, लेकिन फिर भी वह मानना नहीं चाहती थी और हमेशा ही टुन्नू के प्रति उपेक्षा दिखाती थी। आगे बताया जाता है, जब वह रसोई की व्यवस्था देख रही होती है तभी फेंकू सरदार आता है, जो कि उसके लिए धोतियों का बंडल लेकर आता है और उसे थमाता है और दुलारी जो है धोतियों के बंडल को देखकर दृष्टि फेर लेती है और फेंकू को उसके पैरों के पास रखकर कहती है कि फेंकू उसे उसके पैरों के पास रखकर कहता है कि देख लो कैसी बढ़िया धोतियाँ हैं। बंडल पर ठोकर जमाते हुए दुलारी कहती है कि तुमने तो होली पर साड़ी देने का वादा किया था और फिर वह कहता है कि वह वादा मैं तीज पर पूरा कर दूँगा। आजकल उसका रोज़गार जो है वह कुछ ठीक नहीं चल रहा था। दुलारी उसके जवाब में कुछ कहना चाहती तभी नीचे गली में से जो है विदेशी वस्त्रों का संग्रह करने वाले दल जा रहा था और दुलारी ने अपनी खिड़की आ, मतलब अपनी खिड़की खोली जो छोटी खिड़की हुआ करती ऊपर और वह जो है बारीक सूत की जो नई जो मतलब कोरी धोतियाँ जो थी वह उस चादर पर फेंक दी और नीचे संग्रह करने वाले लोग भी काफिला जो था वह भी हैरान रह गया कि नया कपड़ा किसी ने भी नहीं डाला था। अभी तक जितनी भी आ रहे थे कपड़े वह पुराने, फटे पुराने थे, लेकिन यह तो बिल्कुल ही नया बंडल था और जैसे ही उन्होंने ऊपर खिड़की की तरफ़ देखने की कोशिश की तो खिड़की बंद हो गई। जुलूस में सबसे पीछे जो है पुलिस का रिपोर्टर चल रहा था जिसने यह दृश्य देखा और उसने मकान का नंबर नोट कर लिया। इतने ही ऊपर से एक पल्ला खिड़की का एक पल्ला फिर खुलता है और फिर वापस बंद हो जाता है। और वह सगीर अली सगीर जो कि रिपोर्टर था, उसने देख लिया कि दुलारी ने खोला था पल्ला और एक पुरुष ने झटके से उसके गाड़ी के पल्ले को वापस बंद कर दिया था। और उसने ये भी देख लिया था कि वह पुलिस का मुखबिर फेंकू सरदार था। इस सारी घटना के बाद दुलारी फेंकू को अपशब्द बोलकर अनाप शनाप बोलकर अपने घर से निकल जाने को बोलती है। और इस तरह से फेंकू जब निराश होकर चला जाता है तो उसकी दुलारी जो है उसकी उसके पड़ोस ने उससे मीठी मीठी बातें करने लग जाती हैं। दुलारी उनसे पूछती है कि तुम लोग बताओ कभी टुन्नू को यहाँ आते हुए देखा है? तो वह कसम खाकर कहती हैं कि उन्होंने टुन्नू को आते हुए कभी नहीं देखा। तभी जो उस उन महिलाओं में से एक का बालक झिंगुर, जिसका नाम झिंगुर था, वह आता है और बताता है कि टुन्नू को गोरे सिपाहियों ने मार डाला और लाश को भी उठाकर ले गए। और कोई दिन होता तो दुलारी हंस पड़ती, लेकिन यह सुनकर वह स्तब्ध हो गई। उसने घटना के बारे में भी कुछ नहीं पूछा। उसकी आँखों से आँसू छलक पड़े और उसकी पड़ोस ने देखती ही रह गई कि उसके हृदय इतना कोमल था जबकि वो ऊपर से इतनी कठोर नज़र आती थी।
आगे दुलारी संगूत अपना संदूक खोलती है और उसमें से टुन्नू की दी हुई वही धोती निकालती है खद्दर की जो वह गांधी आश्रम से लाया था और उसे उसने झींगुर को बुलाकर पूछती है कि टुन्नू कहाँ मारा गया तो वह बोलता है कि टाउन हॉल में। और जब वह टाउन हॉल जाने के लिए निकली तो फेंकू सरदार आकर कहता है कि दुलारी तुम्हें थाने जाना पड़ेगा, आज तुम्हें गाना गाना पड़ेगा। आगे बताया जाता है कि किस तरह से एक अखबार के ऑफिस का नज़ारा बताया जाता है जहाँ पर कुछ रिपोर्टर लोग आपस में बातें कर रहे हैं और वे बता रहे हैं कि एक जुलूस था जा रहा था जिसमें विदेशी वस्त्रों का संग्रह करता हुआ एक जुलूस जा रहा था जिसमें कजली गायक टुन्नू भी था। और जब वह टा, टाउन हॉल पहुंचा तो अली सगीर जो पुलिस का जमादार था उसने टुन्नू को जा पकड़ा और उसे गालियां देने लगा और इस, उसका विरोध करने पर उसे बूट से ठोकर मारी और वह ठोकर पसली में लगी और वह उसी समय वहां पर गिरकर मर गया। और जब उसे अस्पताल लेकर गया तो वह पहले ही मर चुका था। आगे वे लोग जो है टुन्नू का दुलारी के साथ रिश्ता होने की भी बात करते हैं। और आगे जो है कल अगले दिन शाम को जो अमन अमन सभा होने वाली है टाउन हॉल के अंदर, उसके बारे में बात करते हैं। और वहाँ के बारे में बताते हैं कि दुलारी को वहाँ पर नाचा और गाने को कहा गया और उसे शायद दुलारी को जो है टुन्नू के मृत्यु का पता चल गया था, जिसकी वजह से वो बहुत उदास थी और खद्दर की एक साधारण धोती पहनकर आई थी। ऐसा कहा जा रहा है कि पुलिस उसे जबरदस्ती लेकर गई थी, जहाँ की वह वहां पर खाना नहीं सॉरी गाना नहीं गाना चाहती थी वहीं पर, क्योंकि वहीं पर उसके प्रेमी की हत्या की गई थी। और जब उसने गाना गाया तो उसका शीर्षक था यहीं ठैया झूलनी हैरानी और रामा कासों में पूछूं कि यहीं मेरी। आगे वे लोग बात करते हैं कि जहां पर बूट की ठोकर खाकर टुन्नू गिरा था वहीं पर दृष्टि जमाए हुए दुलारी बोलती है यहीं ठैया झूलनी हैरानी और रामा। झूलनी मतलब कि नाक की नथ। तो वह वो आगे उसके गाने के बोल होते हैं कासो पूछूं मतलब किससे पूछूं, और सास से ननद से, इस तरह की चीजें जो है वह गान के अंदर आगे जो पूरा गाना बताया गया और इस तरह की बातें करते हुए वे कहते हैं कि दुलारी की आंखों में इस तरह की बातें करते हुए आंसू छलछला आए थे, इस तरह का गाना गाते हुए, और उस तरह का उसका रूप कभी भी पहले नहीं देखा गया। कहने का मतलब दुलारी ने चाहे टुन्नू को हमेशा ही ठुकराया हो, लेकिन वह मन ही मन उससे प्रेम करती थी और यह उसने अंत में साबित कर दिया। तो यह थी कहानी। धन्यवाद।